हेलो गाइज मैं हूँ आपका मेंटोर NCRT मैथ गुरू आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास 11th NCRT मैथ का 3rd चैप्टर 3rd चैप्टर में 3.3 exercise इसके हमने examples इसके हमने sum दोनों कर लिये हैं आज हम करेंगे इसके बाकी बचो यह sum हमने 1 to 15 sum किये थे आज हम करेंगे 16 to 25 देखिए यहां पर सबसे पहले 16 sum है तो उसमें क्या क्या चाता है प्रूव देट कोस 9x-5x अपोन में साइन 17x-3x हमको प्रूव करना है किसके इक्वल माइनस साइन 2x अपोन में कोस 10x तो हमको यह प्रूव करना है तो देखिए सबसे पहले कोस यहां पर मालेज चैया पे एकस है यह kos x-cosb का फोर्मल लगाना है kosx-cosy का यह पिर आपके इसके expose a-cosb का तो देखिए यहांपे हमारे पस क्या favorMyаю करना होता है कोस a-cosb aid इंप बस्दों में साइन a-b अपोन तो इसी तरह हमारे पर पस होता है साइन का देखेंगे अपर और भी मंस्विए इसको चैप ऊटेसं का फॉर्म effectively होता है दूर्स कोशो में अपन टू इंटु में साइने एम माइनस इप सब्सकी यह यकेस वाल साइड का लिया इसके भात कोश्य में माइनस कोश्विक लstag को ढला तो यहाँ पर हमारे पास जो A है वो क्या है 9X और जो B है वो है 5X तो इसी साब से में इसमें पूट कर दिया तो हमारे पास आ गया इसी तरह 9-5 करेंगे 4X होगा 4X को 2 स्रिवेट करेंगे 2X हो जाएगा अब निचे हमने लगाने हैं साइन का फॉर्मुला साइन का क्या होता है 2 साइन A प्लस B अपॉन 2 इंटू में को साइन A माइनस B अपॉन 2 यह कोस है ठीक है तो यहाँ पर क्या आएगा 2 कोस ए हमार पास क्या है 17X और जो B है वो क्या है 3X यहाँ पर देखिए इसमें value रख दे हमने उसके बाद के आगे हमार पास माइनस 2 कोस 17X प्लस 3X अपॉन 2 इंटू में साइन 17X माइनस 3X अपॉन 2 17 प्लस 3 20 अपॉन 2 है तो हो जाएगा 10 इसी तरह 17 माइनस 3 हो जाएगा 14 और निचे 2 है इसकी डेड में तो हो जाएगा 7 अब देखिए मार पास क्या ची जा गई माइनस 2 साइन 7X अपॉन 2 कोस 10X इंटू में साइन 7X देखिए 2 से 2 तो कट जाएगा उसके बाद साइन 7X से साइन 7X तो हमार पास क्या रहा जाएगा माइनस माइनस रहा जाएगा साइन 2X अपॉन में कोस 10X रहा जाएगा बाग के आपस में कट के कट जाएगा तो हमार पास यह जो चीज आ जाएगी होगा किसके कूल होगी राइट राइन साइड के इसी तरह हमारे पास 17 सम है उसमें क्या कहता है प्रूव करना इसमें भी प्लस बी का फॉर्मिल जगा देंगे और कोस ए प्लस बी का फॉर्मिल जगा देंगे दोना का फॉर्मिल मैंने यहां लिख दिया है देखिए यहाँ पे sin a plus sin b का क्या होगा 2 sin a plus b upon 2 into में cos a minus b upon 2 इसी तरह हमारे पास cos a plus cos b का है वो क्या है 2 cos a plus b upon 2 into में cos a minus b upon 2 तो हमारे पास जो इसके according a और b है, sin के according क्या है a 5x और b है 3x इसी तरह cos के according भी 5x है sin के और cos के according b 3x ही है तो इसमें हम values रख देंगे a plus b a और b की तो देखिए left hand side हमने लिए सबसे पहले हमने कहा कि formula formula पे according में value रख दी 2 sin a plus b यानि की 5x plus 3x upon 2 into में cos a minus b यानि की 5x minus 3x upon 2 हमने पहले उपर वाले को लिया है यानि की sin 5x plus sin 3x अब नीचे वाल लेंगे हम sin देखिए क्या जगे निचे लेंगे cos cos है दोनों में तो यहाँ पे भी formula भी cos रखाएंगे 2 cos a plus b यानि की 5x plus 3x into में cos 5x minus 3x upon 2 अब इसको हम solve कर लें 5 plus 3 8 8 upon 2 4 हो जाएगा यहाँ पे 5 minus 3 2 2 upon 2 1 हो जाएगा यानि की x और नीचे भी इसी तरह हमारे पास यह चीज़ आ जाएगी तो देखिए अब यहाँ से जो कट आएगा उसको हम काट देंगे देखिए 2 से 2 कट जाएगा cos x से cos x कट जाएगा यह वाद दोनों कट जाएगे तो हमारे पास कहा रहा जाएगा sin 4x upon cos x तो sin upon cos क्या होता है 10 और x कहा है हमारे पास 4x तो यह 10 4x बन जाएगा जो हमको prove करना था इसी तरह हमारे पास 18 सम है इसमें भी हमको prove करना है sin x minus y upon cos x plus y किसके को prove करना है 10 x minus y upon 2k तो देखिए formula भी मैंने आपको पता है था sin a minus b यहाँ पे cos a plus b का लगाया है sin a minus b का क्या है 2 cos a plus b upon 2 into cos a minus b sin a minus b upon 2 इसी तरह cos a plus b का क्या है 2 cos a plus b upon 2 into cos a minus b upon 2 2 तो हमने left and sadly सबसे पहले उसमें formula के coding इसमें put कर देंगे यहाँ पे a जो है x है और जो b है वो y है दूसी साब से हमने यहाँ पे रखती values 2 cos x plus y upon 2 into my sin x minus y upon 2 इसी तरह हमने इस formula के coding इसमें रखतेंगे value cos a plus cos x plus y की तो क्या आजाएगा हमारे पास 2 cos 2 से 2 कर जाएगा cos x plus y से x plus y वाला कर जाएगा तो हमारे पास क्या रहा जाएगा sin x minus y upon 2 cos x minus y upon 2 तो इसको एक बार आप क्या कर लीजिए एक बार इसको x माल के करेंगे sin x upon cos x क्या होता है 10 x तो x जो है हमारे पास x minus y upon 2 हमने रख दिया तो इससे जो हमें प्रूफ करना था वो हमने प्रूफ कर दिया इस तरह हमारे पास जो है 19 sum भी है इसमें भी हमको प्रूफ करना है sin x plus sin 3 x upon cos x plus cos 3 x जिसके इकल प्रूफ करना है 10 2 x के तो देखिए यहाँ पर कैसे करेंगे सबसे पहले sin x sin a plus b और cos a plus b का formula लिखेंगे उसके बाद left hand sadly इसमें values रख देंगे देखिए यहाँ पर value रख दी मैंने हमारे पास जो a है वो x है जो b है वो 3 x है तो यहाँ पर 2 sin a plus b यानिकी x plus 3 x upon 2 into cos a minus b यानिक x minus 3 x upon 2 इसी तरह हमने cos में भी रखना है cos का क्या होगा 2 cos a plus b upon 2 into cos a minus b upon 2 a और b की जगा x a की जगा x और b की जगा 3 x रखेंगे इसको फिर हम solve करेंगे देखिए हमारे बस क्या जाएगा इस चीज से यह वाल चीज से यह चीज कर जाएगी उपर निचे same है 2 से 2 कट जाएगा तो हमारे बस क्या रहा गया sin 2 x upon cos 2 x यह देखिए यहां से इसका plus कर रहीं कितना जाएगा 4 x इसका भी 4 x तो यहां पर दोने तरफ 2 हो जाएगा ना देखिए 4 x upon 2 तो यहां पर इसको काट देखिए तो 2 रहा गया 2 x तो इसलिए यहां पर 2 x होता है sin 2 x upon cos 2 x कितना होता है 10 2 x 20 समय है अब हमारे पास देखिए इसमें क्या कहता है प्रूव करना है sin x minus sin 3 x upon मे sin square x minus cos square x तो सबसे पहले देखिए यहां पर sin a minus sin b का formula लगाएंगे और दूसरी तरफ cos 2a का formula लगाएंगे क्या होता है cos 2a का cos square a minus sin square a अगर यहां पर मान लेज़े पलस होता तो क्या कर देते हैं आप इसको बन मान लेते याद होगी आपको भी बताई थे मैंने अब पिछली वीडियो में तो अब देखी यहां पर क्या हो गया cos 2a जब cos positive होगा और sin negative होगा पर हमारे पास यहां पर ultra है यानि कि sin जो है वो positive है cos negative है तो हम क्या करेंगे यहां से minus common लेकर यहां plus हो जाएगा यहां minus हो जाएगा और यह minus इधर आ जाएगा इसलिए हमने यहां पर a plus b यानि कि x plus 3x upon 2 into में sin x minus 3x upon 2 अब देखिए यहां पर क्या होगा इसको solve गरेंगे x plus 3x 4x 4 upon 2 2 हो जाएगा यानि कि 2 cos 2x और यहां कि आजाएगा sin minus x तो देखिए यहां से क्या है minus को एक बार यहीं रखिए sin post 2x से post 2x काट दीजिए यह जो minus है आप इसको उपर लिख सकते हैं तो हमने उपर लिखते हैं minus 2 into में sin x का क्या होता है sin minus x क्या होता है minus sin x होता है sin minus x क्या होता है minus sin x और cos minus x क्या होता है cos x देखिए cos x होता है यह ठीक है तो यहाँ पर minus sign minus x से हमने क्या बना दिया minus sign next तो यहाँ पर minus है minus cut जाएगा तो क्या जाएग हमारे पस तू शाइन X तो हम को देखी यहिप प्रूफ करना था कि इस चीश प्रूफ को यह चीश को लिए उस बना दिर अगला समय है हमारे पस 21 21 में क्या कहता है देखे इसमें भी प्रूव करना है cos 4x cos 4x plus cos 3x plus cos 2x को upon में है sin 4x plus sin 3x plus sin 2x किसके इक प्रूव करना है 4 3x के तो सबसे बेल देखेंगे कि formula किसमें लगता है अगर देखें आप इन दोन में formula लगाएं तो क्या आजाएगा 4 plus 3 upon 2 7 upon 2 तो यहाँ पर formula नहीं बनेगा फिर आप देखेंगे कि 3 or 2 पर लगाने कोशिश करें तो वह भी निए बनेगा 5 upon 2.5 आजएगा वह हम लेंगे नी फिर हम किस पर लगाएंगे फॉर्मला देखी है मैंने इसको सबसे पहले कि bracket में लिख लिया कि हमने इस पर formula लगाने है तो हमने इसको bracket में कर लिया और जो हमारे को नहीं चाहिए एक बार हमने इसको side कर दिया तो सबसे पहले इन पर formula लगाएंगे cos a plus cos b का क्या होता है 2 cos a plus b upon 2 into cos a minus b upon 2 तो यहाँ पर जो a है वो 4x है जो b है वो 2x है तो यहाँ पर बन गया 4x plus 2x upon 2 यहाँ पर बन गया 4x minus 2x upon 2 और नीची क्या लगाएंगे cos a plus sin b का 2 sin a plus b upon 2 into cos a minus b upon 2 तो देखिए यहाँ पर आप महारे पास जो as it is हमने नीचे लिख दिया फेज को में सॉल्फ करेंगे देखिए मैंने यहाँ पर आपको formula पहले ही लिख दिया है यह formula लगाया जाएगा इन दोनों में तो मैंने आपको बार बार कह रहा हूँ formula अच्छे से याद रहना चाहिए आपको तब ही सम आप असानी से कर पाएंगे तो सबसे पहले आपको formula याद रखना है फिर सम हो जाएगा आपका असानी से देखिए अब क्या करेंगा 4x plus 2x 6x upon 2 यानि कि 3x 2 cos 3x आ जाएगा और य 6 हो जाएगा 6 upon 2 कि तरह हो जाएगा 3x तो यहाँ पर हम दिखाए तू साइन 3x इसी तरह यहाँ पर साइक और यहाँ आपर ले लेंगे तो हमारे पस क्या आ जाएगा देखिए हमने ये चीज दोनों में से कोम ले ले तो यहां पर ये चीज है यहां पर भी है रहा क्या गया हमारे पास एक तो टू रह जाएगा और एक कोस एक्स रह जाएगा तो यहां पर मैंने 2 cos x लिख दिया प्लस का 1 यानि कि यहां से हमने चीज़ यह निकाल ले तो यहां रहा जाएगा इसी तरह मैंने नीचे से कर दिया उसके बाद देखिए दोनों सेम हो जाएंगे तो यह आप उसमें कट गए तो हमारे पस कह रहा है कोस x sorry cos 3x upon sin 3x तो यह क्यों होगा quote हो जाएगा quote 3x अब हमारे पस एकना next हमें 22 इसमें क्या कहता है प्रूव देट quote x into quote 2x minus quote 2x into quote 3x minus quote 3x into quote x equal to 1 तो हमें को क्या करना है इसको 1 के इकवल प्रूव करना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे left hand side लिखेंगे उसके बाद हमने यह एज़िजिंस लिख दिया ध्यान से देखिए यहां पर common भी आएगा common क्या आएगा इन दोनों में से quote 3x common आ जाएगा जो मैंने भार लिए मैंने का quote 3x तो अंदर के रहा जाएगा plus का quote 2x plus का quote x देखिए यह बच गया हमारे पास अब क्या किया देखिए यह जिए नीचे फिर से उतार देगे अब 3x को हमने ब्रेक कर दिया कैसे ब्रेक किया इसको 2x plus x यहां पर formula बनाने के लिए हमने इसको ब्रेक कर रहा है quote 2x plus x तो अब देखिए हमारे पास क्या बन जाएगा फोर्मला होता है quote a plus b का quote a into quote b minus 1 upon में quote a plus quote b तो हमारे पास जो a है वो क्या है 2x और जो b है वो क्या है x तो यहां पर इसको एकोडिंग हमने यहां पर values रख दी यहां पर 2x और यहां पर x आ जाएगा चाहिए आप इसको आगे पिछे कर सकते हैं उससे फरक नहीं पड़ेगा यहां पर क्योंकि यह प्लस का है तो हमारे पास क्या आगया quote 2x into quote x minus 1 upon में quote 2x plus quote x तो देखिए अभी यह चीज़ से यह चीज़ कर जाएगी सेम है multiply or divide में है तो यहां पर समें काट देंगे तो हमार quote x into quote 2x जो यहां पर था या इस टीज़ लिख दिया उसके बाद इस चीज़ को माइनस से multiply कर दी यह चाहिए minus को भार पड़ रहा है दीजिए उससे कोई फरक नहीं पड़ेगा देखिए minus में quote 2x into quote x minus 1 तो हमारे पास क्या आ जाएगा देखिए quote x into quote 2x minus का quote x sorry quote 2x into में है quote x और यहां पर plus 1 तो देखिए multiply में आके पिछोंच से कुछ नहीं हो तो यह देखिए यहां पर यह positive है और यह negative है तो यह आपस में cut जाएगे तो हमारे पास क्या रहा है गया plus 1 तो यहां पर हमने लिख दिया 1 यह किसकी को लाग है right hand side के जो हमको prove करना था 10 सब्सक्राइब देखिए अधर में 1-10 स्केर अगर यहां पर सइन होता तो लेकिन हमारे पर सइन नहीं है तो हम यहां पर माइनस लिखेंगे अब देखिए हम 10 त्याल क्या लिख सकते है इन इंटू में то 10 इंटू में 2 इंटू में 2 एक्स देखिए इसको सॉल्व करें है तो हमारे पास 4X याए कि इसलिए हमने इसको ब्रेक कर लिया किसलिए यहां पर 2A बनाने के लिए देखिए हमारे पास 2 और यह जो है 2X वो क्या है ए है ठीक है इसके कोड़िंग हमने यहां पर value रखनी है 2 10 2X 2X क्या है यहां पर 1 upon में 1-10 square 2X 2X A है यहां पर ठीक है न ध्या देखिए यहां पर क्या किया यहां से जो 2 है यह हमने एक बार बार लिखी लिए तो हमारे पास क्या बनाने क्या है वापिछ से 2 10 A यान कि 2 10 X तो 2 10 X का फिर से हमने फोर्मिल लगा देंगे क्या हो जाएगा 2 10 X upon में 1-10 square X हो जाएगा और नीचे देखिए 1-10 square 2X है तो हमन 10 square X और जो square तो हमने की थी हमने इस पूरे Q पर square कर दी वापिस से यानि कि इस Q पर square कर दी अब देखिए हमने क्या कि इस 2 को इस से multiply कर दिया तो हमारे पास क्या आ गया 4 10 X upon में 1-10 square X इसको solve करके क्या आजाएगा हमारे पास स्केर को खोल देंगे हम उपर आजाएगा 4 10 X और नीचे 1-10 square का whole square यह देखिए 1-10 square X का whole square कर दिया उसके बाद क्या करेंगे इसको as it is नीचे लिएगे एक बार उपर लिए बदलब यहाँ पर और उसके बाद इसका LCM ले लें उपर आजाएगा 1-10 square X का whole square देखिए उसक चीज़ कर जाएगी तो हमारे पास क्या रहा जाएगा 4 10 X अब उन में 1-10 square X का whole square minus 4 10 square X और जो यह नीचे एक रहागे ना आपने square काट यह नीचे भी पड़ है अपने हमारे पास 1-10 square X जो हमारे पास नीचे पड़ा था देखिए यहाँ पर A B इन दोनों का माले A भी यह कटके 1 हो गया तो यहाँ पर 1 लिख दिया उसके बाद C अपन B रह जाएगा फिर इस चीज़ को हमने क्या किया multiply गर्दी उपर ले जाके B को multiply C को divide कर देंगे वही मैंने यहाँ पर किया है देखिए हमारे पास जो A था वो क्या है इसके coding A भी क्या आ जाएगा 410 X इंटो में 1-10 square X और नीचे 1-10 square X का whole square minus 410 square X तो अब देखिए इसको क्या करेंगे हम इसकेvoll को क्होल देंगे स्केo कुल देंगे तो मारे पास कैया जाएगा 1 plus 10 square का Alt यहाने कि पहले तो a square प्लस b square बीज़ कर दिया तो फोर आजाएगा पावर देखी सेम हो जाएगी यहां पर ऐसे हो जाएगा देखिए 10 square x का whole square तो अब इसको यह भी लिख सकते हैं ठीक है तूशले मैं यहां पर लिख जाया 10 की power 4x माइनस में 210 square x यह कैसे आया यहां पर formula के recording 2a into b तो a हमारे पास जो था वह वह था और जो भी था वह 10 square था तो यहां पर 10 square आया और फिर हमारे पास माइनस 4 10 square था as it is हमने नीचे लिख दिया उपर वाले को छेड़ना नहीं है उपर वाले एक बर ऐसे कैसी रखना है as it is नीचे लिख दिया उसके बाद इसको प्लस माइनस करें देखिए यहां पर स्केर वाले स्केर जोड़ने तो क्या जाएगा माइनस माइनस प्लस निशान कौन सा बड़ा है माइनस का तो हमने यहां लिख दिया माइनस 10 square एक्स प्लस का वन हमारे पस था और यह 10 पार 4 जो था हमने इसको बाद में लिख दिया यही हमको प्रूव करना था यह देखिए यह जो चीज़ आई है यही हमको प्रूव करने थी अब 24 समय इसमें क्या कहता है कोस 4x को किसके को प्रूव करना है 1-8 sin square x into में कोस square x के तो इसको प्रूव करना है तो सबसे पहले कोस 4x को हम क्या लिखेंगे कोस 2 into में 2x यह देखिए 4x ही बन जाएगा वाप कि तो यहाँ पे फॉर्मला क्या होता देखिए कोस्ट्य का होता है 1-2 sin square a क्या होता है 1-2 sin square a हमारे पास क्या है 2x है इसलिए यहा पर 2x लिखेंगे उसके बाद देखिए 1-2 x का फॉर्मला क्या होता है कि Antos Google सकते हैं यहां पर सॉकतर दीजिए तो क्या हो जाएगा ठूर्व साइं magnet Dosakes यहां बिंदे जाये बएए उन्ट से लिए ज़ेए अपशी लीजिए हो थो अपनी मर्जी होगी सब्हं सांटीं का या पर इकवल टो तूम साइन इंटू ऐ अग्सर म rap जो है एक्सम वो क्या है कर दिखें यहां पर डेबल था तो सिंगल कर दिया कर दिया पर रख। क्या जाएगा इस पर धूर करेंगे यहाँ यह हमारे पसपड़ है अंदर लिखे देंगे 4 sin square x into में cos square x अब इसकी multiple है करेंगे हम 2 के 4 से तो आ जाएगा 8 sin square x into में cos square x और भारा मारा minus 1 चल रहा था देखिए हमने हमको जो prove करना था वो यही था तो हमने इसको prove कर दिया बस इसमें यह ध्यान रखने हैं इसमें 2 formula लगे हैं कौन सा cos 2a का और sin 2a का सबसे पहले cos 4x को हमने क्या से लिखा break करके cos 2 into 2x फिक इससाब से हमने इसको break किया है अब हमारे पास जो है cos 6x है cos 6x को हमने यह चीज prove करने है क्या चीज़ करने है परोफ 32 cos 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 कर देंगे तो हिहां पर 2-a का दु vot कर नहिम करते गई साइब क्या था यस ठ्छी आप और विडी स्ट्रियो थाक्ति पॉर्प कर लाइनpro आपके पास आपको यह निकालना हो तोबंऑ इसको माइनस मिले जांगा और इसको प्लस में ले जाएंगे तो आपके यह फोर्मले से कई और फॉर्मले भी आप इसको ड्राइब कर सकते हो तो आपको ध्यान रखना है cos 3A का क्या formula होता है 4 cos cube A minus 3 cos A तो यहाँ पर सबसे पहले हमने उसकी कोड़ी यहाँ पर values रख दी जो A है वो हमारे पास क्या है 2X है जो A है वो 2X है तो हमने यहाँ पर 2X लिखेंगे 4 cos cube 2X minus 3 cos 2X अब देखिए 2X को हमने फिर से formula लगाए cos 2X का क्या लगाएंगे 2 cos square x minus 1 2 cos square x minus 1 तो हमने यहीं पर देखिए यह लगा दिया 2 cos square minus 1 का whole cube क्योंकि यहाँ पर cube है इसलिए हमने whole cube कर दिया minus 3 यहाँ पर फिर से cos 2 x पर formula लगा सकते हैं क्या हो जाएगा 2 cos square x minus 1 यहाँ पर power 1 है इसलिए यहाँ पर power हमने a की लिखी है यहाँ पर जादा power नहीं शोर नहीं करते एक power को लेकिन हम दिखा सकते हैं वो तो मर्जी हमारी अब देखिए हमारे पास क्या जाएगा इसका whole cube हम open कर दें तो क्या से whole cube को open करेंगे a minus b whole cube क्या होगा a cube minus b cube minus 3 a square into में b plus में 3 a into में b square जो b है वो हमारे पास 1 नहीं से लिए हाँ पर 1 का square मैंने show नहीं गिया चैप कर सकते हैं और यहाँ पर 1 अब इसको हम solve कर लें 2 cos square x की power 3 है तो इसको solve करेंगे 2 की power 3 8 cos square की power 3 है तो cos की power 6 हो जाएगी cos 6 x हो गया 8 cos 6 x और यहाँ पर 1 की cube 1 आ जाएगी और फिर हम करेंगे इसकी square को open करेंगे तो क्या जाएगा 4 cos की power 4 x और जहाँ बार into में 3 था हम इसको multiply कर दिया तो हो आ गया 4 into 3 12 cos की power 4 x 3 into 2 क्या जाएगा 6 cos square x और यह हमारे पास यह है as it is हमने लिख दिया देखिए इसके बाद हमने क्या किया इस 4 को multiply कर देंगे तो multiply देखिए क्या पर किया 32 x 8 4 जा 32 cos की power 6 x minus 4 1 से multiply हो है 4 into 12 करेंगे 48 आ जाएगा 4 into 6 करेंगे 24 आ जाएगा और यह हमने as it is लिख दिया अब देखिए इसकी plus minus करके हम इसको solve करेंगे तो हमारे पास क्या जाएगा 32 cos की power 6 x यह हमारे पास देखिए 6 power x जो 6 है power सिरफ एक है तो हमने वो as it is लिख दिया देखिए अब constant कौन से है minus 4 plus 3 यह हमारे पास दोनों constant है तो minus 1 आ जाएगा minus 4 plus 3 minus 1 इसी तरह देखिए post की power 4 x जो post की power 4 है वो भी single है तो हमने इसको भी लिख दिया minus 48 post की power 4 x और 24 यहाँ पे देखिए post square दो बार है यह वली चीज यह जो चीज है हमारे पास दो बार है न post की power 2 तो जो को minus करेंगे plus minus minus करेंगे 24 minus 6 कितना हो जाएगा 18 post square x आ जाएगा अब देखिए यह जो चीज जा गई हमारे पास यह हमको प्रूव करनी थी तो इससे हमारे सम सारे एक साज यह अवली complete हो शुकिए 3.3 अगर आपको अच्छी लगे लाइक शियर सिस्क्राइब करना बंत भूलना अगर आप चैनल पर नहीं हो तो सिस्क्राइब कर दें चैनल को और बैल आइकन को प्राइश कर दें ताकि नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए अगर आपको कोई समसमझ नहीं आया तो आप कमेंटर बॉक्स में लिख सकते हैं अगर आपको समझ आ जाए तो कमेंटर बॉक्स में भी लिख सकते हैं कि आपको एकसेस कंप्रीट आपकी हो चुकी है